टीवी चैनल के ऊपर अभी जो दृश्य देखने को मिला है वो बहुत ही हृदय विदारक है, बहुत ही चिंताजनक है। अभी राजस्थान के बयाना, भरतपुर के बयाना में जो दृश्य आप सबने देखा होगा, चैनल में अभी चल रहा है, एक ट्रैक्टर एक युवक के ऊपर, जिस युवक का नाम निरपत है, उस युवक के ऊपर चढ़ जाता है और युवक की वहीं पर तत्कालीन हत्या हो जाती है, उसकी मृत्यु हो जाती है। विभत्स दृश्य है। ये केवल एक युवक की हत्या का विषय नहीं है, एक युवक की मृत्यु का विषय नहीं है, ये केवल एक ट्रैक्टर एक युवक के ऊपर चढ़ गया, राजस्थान के एक गांव और एक जिले का विषय नहीं है। ये आज पूरे राजस्थान का विषय है, ये आज Congress शासित राज्यों का विषय है। बताया गया है कि प्रियंका वाड्रा राजस्थान आज पहुंच रही है। मैं आज भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के नाते और पार्टी के एक जिम्मेदार कार्यकर्ता के नाते आज प्रियंका वाड्रा जी से यह डिमांड करता हूं कि इससे पहले वो जनसभा को संबोधित करे। ये जो हृदय विदारक दृश्य है भरतपुर का, हत्या हो रही है, सरेआम हत्या हो रही है, उसकी रिकॉर्डिंग हमारे सामने है। ये लड़ाई कोई आज की नहीं है, अनेक वर्षों की दो परिवारों के बीच लड़ाई, पुलिस में कंप्लेंट, उसके बावजूद हत्या। प्रियंका वाड्रा पहले उस गांव में जाए, पहले जाके उन पुलिसकर्मियों को, वहां के डीएम, वहां के एसपी और वहां के प्रशासन को सस्पेंड करके वो हिम्मत दिखाए कि वो केवल भाषण और स्लोगनिंग के लिए नहीं है, वो खड़ी हो सकती है। She has to project that she has the spine, she has the gall to visit Bharatpur, to visit the place where this gruesome incident, this gruesome murder has taken place only a while ago, and the video which has gone viral across the country and beyond is heart-wrenching. This is the call to Priyanka Vadra. Priyanka ji, विषय तो बहुत ही गंभीर है जिस पे आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, मगर दृश्य देखने के बाद अपने आप को रोका नहीं गया, इसलिए हमने आपसे ये चैलेंज दिया है कि आप पहले वहां जाएं।